आज की वीडियो में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन indian_national_movement से जो है पाँच नंबर पूछता है, इससे आपको बताया जाएगा। तो यह Pariksha Refreshare है, स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष। पहला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनतीस से उनतालीस के बीच मजदूर आंदोलन के मंद पड़ने का कारण क्या था? ट्रेड यूनियन कांग्रेस का कई गुट में विभाजन। वह स्थान जहां पर प्रथम बार उन्नीस सौ पंद्रह में हिंदू महासभा का गठन हुआ था, हरिद्वार में हुआ था पहली बार। उन्नीस सौ छत्तीस में अखिल भारतीय किसान सभा के प्रेसिडेंट थे स्वामी सहजानंद सरस्वती। उन्नीस सौ चालीस के अगस्त प्रस्ताव में प्रस्ताव रखा गया था प्रांतीय स्वायत्तता। असहयोग आंदोलन चलाने की प्रेरणा देने वाला तत्कालिक कारण था खिलाफत के प्रति अन्याय। खुदाई खिदमतगार संगठन का संस्थापक था खान अब्दुल गफर खान। उन्नीस सौ आठ में मुस्लिम लीग के स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुनाव हुआ था आगा खां। वह मुस्लिम नेता एनी बेसेंट द्वारा स्थापित की गई होम रूल लीग से सम्मिलित हुआ मोहम्मद अली जिन्ना। सर्वप्रथम बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव दिया कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी। उन्नीस सौ छह में स्वराज को राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य घोषित करने वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था दादा भाई नौरोजी। वर्ष उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में असहयोग का मुख्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था सी आर दास। स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका। वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत बना स्वदेशी आंदोलन में। ब्रिटिश पत्रकार एवं एच डब्ल्यू निविनसन जुड़े थे स्वदेशी आंदोलन से। क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की विनायक दामोदर सावरकर ने। बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनरल था लॉर्ड कर्जन ने। यह कथन कि विदेशी कपड़ों को जलाना एक निष्ठुर बर्बादी है रविंद्रनाथ टैगोर का। बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर था सर एंड्रयूज फ्रेजर। उन्नीस सौ चार से लगातार भारत का स्वशासन देने पर बल दिया था दादा भाई नौरोजी ने।
ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले दिया था कृष्ण कुमार मित्र ने। बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था सैयद हैदर रजा ने। मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था चिदम्बरम पिल्ले ने। विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है, यह कथन था महात्मा गांधी का। प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू हुआ बारह मार्च 1930 को। नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान लिया अब्बास तैयब जी। वह आंदोलन जिसमें भाग लेने के लिए आचार्य विनोबा भावे प्रथम बार गिरफ्तार हुए सभी सविनय अवज्ञा आंदोलन में। शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन संबंध है महात्मा गांधी की दंडी यात्रा से। वह प्रांत जिसके सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी की दंडी कूच में सर्वाधिक थी, गुजरात। महात्मा गांधी ने दंडी यात्रा किस आदर्श वाक्य के साथ आरंभ की थी? अंत तक लड़ो। भारतीय इतिहास में तिथि 6 अप्रैल 1930 जानी जाती है महात्मा गांधी द्वारा दंडी मार्च के लिए। गांधी जी ने दंडी मार्च प्रारंभ किया था नमक कानून तोड़ने के लिए। वानर सेना और मंजरी सेना संबंध है सविनय अवज्ञा आंदोलन से। गांधी की यात्रा से संबंधित दंडी स्थित है नवसारी जिले में। क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय। गोरखपुर जेल में फांसी पाने वाला क्रांतिकारी था राम प्रसाद बिस्मिल। 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया था महाराष्ट्र में। वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई दिल्ली में। भगत सिंह ने सेंट्रल असेंबली में बम फेंका था बटुकेश्वर दत्त के साथ। इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना की थी रास बिहारी बोस ने। इनकलाब जिंदाबाद का नारा संबंध है भगत सिंह से।
काकोरी केस के अभियुक्तों के बचाव हेतु किसकी अध्यक्षता एक समिति का गठन हुआ था? गोविंद बल्लभ पंत की। काकोरी कांड मुकदमे में सरकारी वकील था जगत नारायण मुल्ला। काकोरी षड्यंत्र कांड का वह एकमात्र क्रांतिकारी जो पुलिस गिरफ्तारी से बच निकला, चंद्रशेखर आजाद। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन सन 1924 ईस्वी में जहां किया था वह जगह है कानपुर में। भारतीय अशांति का जनक कहा जाता है बीजी तिलक को। वह युग्म जिसको इंग्लैंड में अंग्रेज अधिकारियों की हत्या आरोप में फांसी की सजा मिली मदन लाल ढींगरा तथा उधम सिंह को। भारतीय स्वतंत्रता के लिए फांसी पाने वाले प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम का नाम था अशफाक उल्ला खां। आलोचना और स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं, वह कथन था भगत सिंह का। वह प्रथम भारतीय जिसको पत्रकार के रूप में अपने कर्तव्य निर्वहन के लिए जेल भेजा गया बाल गंगाधर तिलक को। क्रांति की तलवार विचारों के उभरे हुए पत्थर पर तेज की जाती है, यह कथन किसका है? भगत सिंह द्वारा। लाहौर षड्यंत्र मुकदमे के परिणाम स्वरूप फांसी हुई भगत सिंह, राजगुरु एवं सुखदेव को। कांग्रेस पर अनुनय विनय तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था बीजी तिलक ने। प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अस्थायी सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे? अफगानिस्तान में। गदर पार्टी के नेता थे लाला हरदयाल ने। गदर पार्टी की स्थापना हुई थी संयुक्त राज्य अमेरिका में। कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत था कामागातामारू। स्वराज पार्टी के गठन में शामिल हुए लाला लाजपत राय। महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने वाले सम्मिलित थे राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण। स्वराज पार्टी के संस्थापक थे सी आर दास। देशबंधु के नाम से चितरंजन दास।
स्वराज पार्टी निर्माण के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दिया था सी आर दास। स्वतंत्रता पूर्व भारत में किसने केंद्रीय विधानसभा से स्वराज दल का समर्थन किया था? एम ए जिन्ना ने। स्वराज पार्टी से संबंधित थे एम आर जयकर। भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार के मुख्य कारण थे सभी सदस्य अंग्रेज थे। किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? Lord Irwin. Simon commission Bharat किस वर्ष आया? 1928 में। सर्वप्रथम भारत सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग की थी सर तेज बहादुर सप्रू जयकर ने। साइमन गो बैक के नारे का निर्माण किया था यूसुफ मेहर अली ने। फरवरी 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष डॉक्टर एम ए अंसारी थे।